हलो गाइज अब यू कैसे आप सब लोग माइनेम इस अर्विन दरोडा और आप देख रहे हैं मेड इजी केमिस्ट्री चैनल सो गाइज फिर से 10 चैलेंजिंग कोशिंज आप लोग के लिए लेकर आ गया हूँ सजेस्ट कर सकूँ इन 10 क्वेशिंज में से 8 नंबर क्वेशिंज जो है वो मेरा फेवरेट है तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं मैं 2 और 3 इंपॉर्टन अनॉंसमेंट पहला तो ये कि अभी तक मैं टोटल 26 से 27 वीडियोस में अप्लोड कर चुका हूँ 27 एक सुबह भी किया था तो 27 वीडियोस अप्लोड कर चुका हूँ और ये वो टॉपिक है जो अप्लोड हो चुके हैं तो आप चेक कर लो कि इन में से कौन सा टॉपिक आपका रह गया है S-Block से लेके, Polymer से लेके, Redox Reaction से लेके, Thermo, Electrochemistry, Chemical Kinetics, Chemistry in Everyday Life, GOC से लेके, Alcohol, Phenol, Ether तक इतने सारे टॉपिक मैं 27 वीडियोस में अलड़ी कवर कर चुका हूँ यानि कि 27 इंटू 10 270 questions मैं आप लोगों को सोल करा चुका हूँ बहुत सारे student तो कर भी चुके हैं पर अगर अभी तक भी आपने नहीं किया है तो इन questions को कर लो playlist description box में given है जो link आपको मिल जाएगा उसको click करो और वहाँ पर सारी वीडियोस आप देख सकते हो तो फड़ा फट से इनको कर लो guys next है चोटी से information और है आप लोगों के लिए कि guys अगर अभी भी आप लोगों को chemistry के lectures required हैं तो आप मेरे सारे chemistry के lectures unacademy app which is India's largest learning app उसको google play store से डाउनलोड करके या फिर is app store से डाउनलोड करके में सारे वीडियोस वहाँ पर देख सकते हैं आप वहाँ पर search engine में अर्विन दरोडा लिखे आपको मेरा profile pic दिख जाएगा उसमें आप मुझे follow कर सकते हो मेरे सारे वीडियो देख सकते हैं यह मेरी तरफ से information थी चलो पहला सवाल ले लेते हैं ultimate question लेकिन आपको करना क्या आपको पता है न कि आपको question खुद से पढ़ना है फिर मेरे answer से match करना है 8.2012 का पहला सवाल है तो देखे question क्या है आपसे accept पूछा है देखो यह सारा language का खेल है बच्चे यहाँ ध्यान से देखते नहीं है और यहाँ पर घरवड हो जाती है आपसे पूछा है कि ऐसा कौन सा exception है जो कि IDOFORM test नहीं देता या IDOFORM प्रिपेर नहीं हो सकता उससे वो पूछा आपसे तो finally ज़रा चेक करो आपका answer का है वीडियो को post कर लो अपना answer log कर लो कर लिया आपने तो चलो अब मेरा answer सुनो इसका answer है D तो आपको मैं बता देता हूँ देखो IDOFORM test जो है कौन से ग्रूप देता है methyl ketone, CH3, CO group उसमें होना चाहिए पहली बात तो यह या फिर ketone, methyl ketone group वाले या फिर alcohol में ये वाला group CH3, CH and OH ये आज सुबह की वीडियो में भी एक ऐसा question था तो ये AEEE 2012 का question है आपको ध्यान देखना है ये जो group present हो अगर किसी भी compound में तो आइडो form test positively देते हैं और जिसमें नहीं है वो नहीं देते हैं तो आपको क्या करना है इन सब के formula बना के देखने हैं आपको isobutyl alcohol एक ऐसा मिलेगा जहां पर CS3, CH, OH ये वाला group present आपको नहीं मिलेगा तो आपका इस cancer जो बनेगा वो D है क्यों ऐसा होता है कि ये alcohol देता है क्योंकि ये भी oxidation के बाद किसमें convert हो जाता है question 15 का question है जो कि बहुत असान है पहले आप question को पढ़ लो उसके बाद मेरा answer सुनना question क्या कहता है this synthesis of alkyl fluoride is best accomplished by इन में से ऐसा कौन सा method है जिससे आप alkyl fluoride बना सकते हो अपना answer low कर लो उसके बाद मेरा answer सुनना तो जलो आपने answer low कर लिया तो मेरा answer क्या है यहाँ पर इसका आंसर भी है D स्वाट्स reaction से आप alkyl fluoride बना सकते हो दोनों question के answer के दर्शन में आपको लोगों को घरवा देता हूं जरह दा आंसे इसको देखो यह दोनों questions के answer है देखिए first question का answer में आपको बताया था डी है second question का answer भी है दी तो यहाँ पर देखिए isopropyl alcohol बोलते है इसको इसको इसके अंदर देखो यह group present है नहाँ पर CS3 CHOH यह group present है तो यह क्या देखिए यह positive दिखाएगा ठीक है तो positive वाले अपने को negative वाला देखना था दूसरा है ethyl methyl ketone यह आपका option B था तो वहाँ पर भी CS3 CO present है तो यह तो positive दिखाएगा तीसरा है मारे पास 3-methyl-2-butane-on यह देखिए 3-methyl-2-butane-on का यह formula है और यहाँ पर भी reaction नीचे लिखी हुई है तो यह दो question हो गए अपने चलिए अगले दो सवालों पर चलता है फटा-फट से क्या आप तयार हो चलो next question AEEE 2006 का question है जो कि again बहुत ज्यादा interesting है आप अपना answer दीजिए कहता है structure of major product formed in the following reaction is वीडियो को post करो अपना answer log करो कर लिया आपने नीचे क्या लिखा वा जरा धान से चेक करो आपके पास यह substrate दे रखा है NACN का DMF के presence में आपको attack करवाना है तो यहाँ पर क्या product बनेगा जरा check करो आपने अपना answer log कर लिया चलो मैं आपको answer बता देता हूँ इसका answer है D इसमें जो आपकी main जो state chain है उसी पर attack होगा nucleophilic यहाँ पर chlorine हड़ जाएगा यहाँ पर iodine पर को effect नहीं पड़ेगा chlorine हड़ जाएगा और उसकी जगा कौन ले लेगा cn बहुत simple सा answer था इसका answer है डी नीचे आपको मैं reaction भी दिखा दूँगा यहाँ लोगों को ध्यान रखना है now DMF क्या होता है आप सोचो ठीक है so finally next question question number 4 चलो मैं आप इसका full form बता देता हूँ डाइ मिथाइल फॉर्ममाइड कहते है इसको ठीक है DMF मतलब डाइ मिथाइल फॉर्ममाइड इसकी presence में street change जो होती है उसी पर फरक पड़ता है और यहाँ पर nucleophilic substitution हो जाएगा question number 4 जो की SN1, SN2 पढ़ा है तो SN1 का मतलब क्या होता है यह SN1 में जो rate of reaction होता है वो सिर्फ substrate यानि की main product जो जो कार्बकेटाइन में convert होगा basically ठीक है सिर्फ उसी की concentration पर rate depend करती है SN1 का मतलब तो सिर्फ यह होता है इसका मतलब जरा check करो और आपको पता होना चाहिए यहाँ पर 3 degree जो है SN1 सबसे अच्छा दिखाता है फिर 2 degree और 1 degree हमें पता है तो यहाँ पर जरा check करो कि यह ब्रोमीन से जो कार्बकेटाइन बन रहा वो कैसा है अगर यह ब्रोमीन अटाओगे तो यह बनेगा कार्बकेटाइन ठीक है तो यह तो में 1 degree दिखाई दे रहा है अगर आपने यहाँ से ब्रोमीन हटाया तो यह अपना कार्बकेटाइन है जो कि हमें कैसा दिखाई दे रहा है यह 2 degree पर क्यों कर सकते हैं तो अगर आपने लगाया है तो आपको सही है तो आपको क्या गरना है प्लस पोर और गलत है तो इमानदारी से माइनस बन माग अपने आपको दे देने हैं चलो इन दोनों का आंसर के दर्शन मैं करवा देता हूं यह दोनों आंसर के दर्शन करवा देता हूं यह देखिए यहां पर DMF को फुल फॉर्म लिखा हुआ है बिलकुल तो चलिए आपको इमानदारी से इस कोशन को पढ़ना है और अपना अंसर लॉक कर देना है यह यह हो गया आपके पास कोशन नंबर 5 और कोशन नंबर 6 इंट्रस्टिंग ली देखिए कोशन नंबर 5 का कहता है आपसे कहता है अद्धियों क्युपुरेट बहुत ही फेमस रियक्शन अगर आपने पढ़ी हो तो डईलकॉय लीथियूं क्युपुरेट डईलकाल का मतलब हो गया तो चलो मैं अपना आंसर बताता हूँ इसका अंसर है सी अगर आपने सी लगाया है तो बिसिकली आप सही हो और एक्चुल में कौन सी रियक्षिन है कोरी हाउ सिंथैसिस है गाइस बहुत इंपोर्डेंट यह सी आंसर है इसका नीचे इसके दर्शन करा दो और टेंशन मतलो 6th question पर जलते हैं कहता है Elimination of HBR HBR का Elimination कराना है किस से कराना है 2 Bromobutane results in 2005 का question है आप अपना अंसर लो कर लिया तो चलो मेरा अंसर सुलो इसका अंसर क्या है इसका अंसर होगा B यहाँ पर जरा गोर से चेक करो यहाँ पर क्या पूछा आप से 2 Bromobutane यानि कि 1, 2 उसके बन होते हैं 2 numbers पर आपने क्या लगा रखा है Bromine so finally HBR आपको अठाना है तो यह यह कहता है यहांसे यह तो यह तो यह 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 HR और यह पिर हटा सकते हो तो तो यह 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 बियार और यह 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 सकते हो तो इसका मतलब आपके पास टू ब्यूटीन जो है उसके बनने के चांसे सबसे ज़्यादा है इसको सिजव परड़क्ट भी कहते हैं गाइस चलो इसके दर्शन करा देता हूं दोनों के आंसर जरा चेक कर लो आपका आंसर क्या यह है कोरी हाउस सिंतेसिजव मेजर परड़क्ट होगा सिजव वला दोनों के मैंने आपको आंसर बता दिये चलो नेक्स्ट पर चलते हैं सो चलो गाई सेवन नंबर क्वेशन देख लेते हैं क्या है बहुत इंट्रसिंग क्वेशन ने कहता है इंदो फॉलोवी सिक्वेंस ओफ रेक्शन बाद उसके बाद मेरा सुन लेना चलिए अपने अंसर निकाल लिया तो चलो मैं आपको आंसर बताता हूं एक्चल वेस्का आंसर क्या होगा डी कैसे आया बहुत असान है यहां पर करना क्या था सबसे पहले अलकॉलिक वेच यानि कि यहां पर बियार लगा हुआ है और यह यहां पर H लगा हुआ है ऐसा ही तो है यहां से HBR को बाहर निकाल लो मतलब एक एक यहां पर मैं मेरी बात स्टेट फोट समझ पा रहे हो आप HBR को यहां से हटाओ उसके बाद यहां पर यहां पर अलकीन बनेगी सो फाइनली एलकीन से वापस एडिशन होगा उसके बाद एकवस के उवेच से इसका रेक्शन कराना था तो यहां पर बी आर किससे हट जाएगा और फाइनली ओवेच से सब्सिट्यूशन हो जाएगा तो जरा अंसर चेक करो नीचे बना हुगा है जरा चेक करो चलो मैं आपको आंसर के दर्शन करा देता हूं सबसे पह को बरूल के हिसाब से होगा तो बी आर आगया मिडल में उसके बाद एकवस के वेच क्या करेगा यहां पर सब्सिट्यूशन होगा बीर ग्रूप हटेगा और वेच ग्रूप आ जाएगा तो दी इसका आंसर दा चलो एट्स को चेक कर लेता है फड़ा फट से आपका आंसर होप सही होगा एट्स कोईशन का अंसर जरा चेक करो चलो तो क्या है कि आपको एट्सक्वशन आता है रीड कर लो फटाफट से फिर मैं उसका अंसर बदाता हूँ क्लोरोफोम इस लोकिडाइज वाए आइयर इन प्रेजंस ओफ आपना अंसर बता हुं तो फा इसका छी फो एक चुका है आपके बनेगा और अगर है तो चलो लास्ट के दो गुषिनस रह गए ड़ास्ट लेते हैं तो एच लिए टू पूछंट ऊलाई हो उसका रेक्शन आपने क्लोरोफॉर्म से कराया है तो फाइनली आप से पूछता है और किसे करवाया है यह बहुत फेमस रेक्शन है शायद लास्ट वीडियो में इसके डिस्कॉशन हो चुका है फिट भी आपको आंसर अपना लोग करना है क्या आंसर है इसका निकाले आपने अपने अपना अंसर लोग कर लिया क्या तो चलो मैं अपना अंसर बता देता हूं यह देखिए प्रैमरी आमाइन उसकी क्लोरोफॉम से रेक्शन और क्यों में आर एंसी बनता है बहुत ही फेमस रेक्शन है यह हम लोग लास्ट लास्ट वीडियो में कर भी चुके हैं और इसको बोलता है और यह हमारे पास देखिए क्लोरोफॉम से इसका रेक्शन कराओ के तो डी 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 बनने लगता है तो जरा चेक कर लो यह आपके आंसर हो ग अगर कुछ सब्सक्राइशन करने का हुआ तो आपको सब्सक्राइशन कर पाऊं लाइक करो वीडियो को अगर आप हमें इतना सपोर्ट करेंगे तो डेफिनेटल यह हम इससे भी जादा हाट बग करेंगे ताकि आप लोगों का सेलेक्शन हो गाईस तो बेस लुग फूर ए अगले वीडियो मिलते हैं थैंक यू सो मच गाईस थैंक्स अलोट सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक यू